नमस्कार दोस्तों, मैं vijay meena आप सभी के हमारे YouTube channel chart trade पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। देखिए, आज का जो वीडियो है वो ITC को लेकर है और मेरे हिसाब से एकदम सही टाइम है इस समय ITC के स्टॉक को रिव्यू करने का, क्योंकि दो सौ दस रुपए के आसपास हम पहले वीडियो बना चुके हैं और जो टारगेट था वो दो सौ साठ रुपए का था जो आ चुका है। मेरे हिसाब से अब आपको इस ITC के स्टॉक में इस समय क्या करना चाहिए इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ आज ITC ट्रेड कर रहा है वहां पे ITC का एक तगड़ा रेजिस्टेंस का एरिया है, सप्लाई जोन है। वो सप्लाई जोन हमें दो सौ साठ रुपए के आसपास बनता है, इसलिए हमने पहले टारगेट दिया था। तो अगर आपके पास में है, आपने निचले लेवल पे खरीदारी करी है तो क्या करना चाहिए, और अगर फ्रेश एंट्री करना चाहते हो तो भी क्या करना है, तो पूरा वीडियो देखने की कोशिश करें। DISCLAIMER दोस्तों पहले दे देता हूं, ITC मेरे खुद के पोर्टफोलियो के अंदर मैंने खरीदारी करके रखा हुआ है। और अब देखो वीडियो लगभग, अ, पंद्रह बजे मतलब तीन बजे के आसपास बनाया जा रहा है, उस समय ITC का भाव है वो टू सिक्सटी सेवन पे है। चलते चार्ट पे, वहां जाके देखते हैं ITC के स्टॉक में क्या करना है। अब देखिए दोस्तों, ये हमारे पास में ITC का एक वीकली चार्ट है, ठीक है। दो सौ साठ रुपए का लेवल क्यों महत्वपूर्ण लेवल है, जरा आप चार्ट पे देख सकते हो। दो हज़ार पंद्रह सोलह के आसपास देखो यहाँ पे डबल टॉप मारा दो सौ साठ के रेजिस्टेंस को लेके। इसके बाद दोबारा दो हज़ार सोलह सत्रह में भी देखो यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया। अब ये रेजिस्टेंस जैसे ब्रेक हो गया तो यहाँ पे देख सकते हो एक बार सपोर्ट, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार इस दो सौ साठ रुपए से लेके दो सौ पैंसठ रुपए का रेजिस्टेंस लिया है। अब जैसे ही रेजिस्टेंस ब्रेक, सपोर्ट ब्रेक हुआ होगा तो निश्चित तौर पे रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो ये रेजिस्टेंस एक हमारे पास में रहा और अभी कुछ समय पहले रेजिस्टेंस दो सौ साठ रुपए का फिर से लिया। आज देखें अभी तक इस सप्ताह एक शानदार क्लोजिंग हमारी ITC के अंदर इस दो सौ साठ रुपए के ऊपर होने जा रही है। इसलिए मैंने कहा था कि एकदम सही टाइम है ITC के स्टॉक को रिव्यू करने का। अब देखिए यहाँ पे अगर आपने इस नीचे के लेवल पे अगर यहाँ पे ITC के अंदर पोजीशन बनाई है तो निश्चित तौर पे अभी आपको होल्ड करना चाहिए, ठीक है। कौन सा वो लेवल है जिसके नीचे जाने पे आप ITC में प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, वो अभी हम आगे वीडियो में बताने वाले हैं। या फिर क्या कर सकते हैं आप, अगर यहाँ से स्टॉक नीचे नहीं आएगा तो निश्चित तौर पे जो तीन सौ दस से लेके जो तीन सौ बीस के जो लेवल है ना, ये हमारे पास ITC में यहाँ पे अगला टारगेट आता हुआ हमको नजर आए। अब देखिए दोस्तों, एक चीज और दिखाता हूं आपको मैं इस चार्ट के अंदर। जैसे ही ITC हमारा दो सौ साठ के आसपास आता है ना, यहाँ पे देखो spinning top, spinning top candle बनी है, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पे फिर से इसी लेवल के पास में एक स्पिनिंग टॉप या डोजी टाइप की कैंडल बनी है, जो क्या संकेत दे रही है कि यहाँ से लेके जो स्टॉक ऊपर गया था ना, अब जो हमारे इन्वेस्टर ट्रेडर हैं वो कंफ्यूज हैं कि इस रेजिस्टेंस के बाद अब स्टॉक को कहाँ पे ले जाना है, ठीक है। और हुआ क्या है, अगर इस डोजी कैंडल या स्पिनिंग टॉप कैंडल के लो के नीचे निकल जाता है तो हम ये समझते हैं यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आ गई है, अब स्टॉक नीचे आएगा। लेकिन इसके अंदर मेरे हिसाब से बायर के द्वारा फिर से पोजीशन बनाई गई है, इस कैंडल के ऊपर ये निकल चुका है एक शानदार मारूबोजी टाइप की कैंडल इसके अंदर बन चुकी है, जो ये संकेत दे रही है कि बुल्स अभी और ITC के स्टॉक को और ऊपर की तरफ लेके जाने वाले हैं। एक चीज और मुझे इस चार्ट के अंदर अच्छी नजर आई थी, वो और मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए दोस्तों, मैं जो एक चीज आपको दिखाने के लिए कह रहा था वो क्या है, वो वॉल्यूम है। इससे पहले जब देखिए स्टॉक लिस्ट हुआ था ना, उस समय देखो यहाँ पे वॉल्यूम हमें बिल्डअप होता हुआ नजर आया था वॉल्यूम का, ठीक है। और यहाँ पे ये जो कंसोलिडेशन हुआ इसके दौरान देखो यहाँ पे वॉल्यूम बिल्कुल इतनी खास है नहीं वॉल्यूम, जो वॉल्यूम यहाँ पे 2005 से 7 के अंदर वॉल्यूम बनी थी, ऐसी वॉल्यूम, ठीक ऐसी वॉल्यूम ITC के अंदर फिर से देखो 2021 के अंदर यहाँ पे बनती हुई नजर आ रही है, ठीक है। यहाँ पे आपको वॉल्यूम स्पष्ट तौर पे बड़ी वॉल्यूम नजर आ रही है। ये वॉल्यूम 2008 से लेके और 2021 के दौरान इतनी खास हमको नहीं आई थी। इस गिरावट के अंदर भैया जबरदस्त बड़े लोगों के द्वारा एंट्री बनाई गई है, जो ये वॉल्यूम दिखा रही है हमको। इससे पहले ऐसी वॉल्यूम जब ये लिस्ट हुआ था 2004 5 6 के अंदर वहां पे आती हुई नजर आई थी। तो वॉल्यूम के हिसाब से भी ये स्टॉक बढ़िया लग रहा है। अब ये हमारे पास में डेली चार्ट क्या करना चाहिए आपको वो बात कर लेते हैं। अगर आपके पास ITC का स्टॉक है तो ये जो लो बनाया है ना, इस लो के नीचे का आपको stop loss रखना है जो दो सौ पचास रुपए के पास आता है। यहीं पे हमारा महत्वपूर्ण जो ट्वेंटी एम है वो भी इसी जगह पे है। तो अगर आपने यहाँ पे खरीदारी कर रखी है दो सौ पचास रुपए के stop loss के साथ होल्ड करो ITC को 310 से लेके 320 के टारगेट के लिए। और अगर 250 का ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। मैं भी इसी लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग कर लूंगा। फ्रेश एंट्री करना चाहते हो, ठीक है, दो सौ पैंसठ रुपए के ऊपर क्लोज होने जा रहा है, निश्चित तौर पे कर सकते हैं यहाँ पे फ्रेश एंट्री। 310 से लेके 320 का हमारा पहला टारगेट रहेगा। stop loss दो सौ पचास रुपए का आपको यहाँ पे रखना होगा। तो इस तरह से हमने ITC के स्टॉक को रिव्यू किया है और मुझे उम्मीद करता है आपने भी इस स्टॉक के अंदर 20 से पच्चीस, पच्चीस प्रतिशत का रिटर्न तो बना ही लिया होगा। तो ऐसे वीडियोस देखने के लिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। TELEGRAM CHANNEL का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं।